गुड़िया बेटी, तैयार हो गई हैं आप?
हाँ पापा, मैं तो तैयार हूँ।
चले मैं आपको स्कूल छोड़ देता हूँ।
गुड़िया बेटी, ये लें, आज फिर आप अपना टिफिन भूल गई हैं। मेरी मम्मा है ना मुझे याद दिलाने के लिए।
फिर रोज की तरह पापा चिड़िया अपनी बेटी को स्कूल छोड़ने जाता है। अपनी बेटी को स्कूल छोड़कर जब पापा चिड़िया वापस घर आ रहा था तो वो एक पेड़ पर रुक जाता है। वहाँ गोरी कौवी आ जाती है। तुम्हारी बेटी की अब बिहाने की उम्र है और तुम उसे पढ़ा रहे हो, कोई रिश्ता देखकर शादी कर दो अपनी बेटी की। नहीं गोरी, मैं अपनी बेटी की हर इच्छा पूरी करूँगा। मेरी बेटी अभी पढ़ना चाहती है। हमारे सारे जंगल की नाक कटवा दी है तुमने अपनी बेटी को स्कूल भेजकर। कोई कुछ भी कहे, मैं तो अपनी बेटी को पढ़ाऊंगा।
ऐसे कहते हुए पापा चिड़िया घर चला जाता है। आज पापा चिड़िया की तबीयत कुछ ठीक ना थी। घर जाकर वो घोंसले में लेट जाता है। क्या हुआ है, आप ठीक तो हैं?
मेरे पंख के नीचे बहुत दर्द है, सुबह से ही था मगर अब बढ़ गया है।
ये सुनकर मम्मा चिड़िया परेशान हो जाती है और वो जल्दी से जंगल में डॉक्टर बुलबुल को लेने चली जाती है। बुलबुल दी, जल्दी चलें, मेरे पति के पंख में दर्द हो रहा है।
रुके, मैं दवा ले लूं।
फिर बुलबुल कुछ दवा लेकर चिड़िया के साथ जाती है।
आपके पति के दिल में दर्द है, इन्हें अब उड़ने से मना करें और अगर समय पर इलाज ना हुआ तो कुछ भी हो सकता है।
ऐसा कहते हुए बुलबुल वहां से चली जाती है और मम्मा चिड़िया रोने लग जाती है।
चुप कर जाए रानो, मैं ठीक हो जाऊंगा। गुड़िया भी आने वाली होगी, वो परेशान हो जाएगी।
गुड़िया भी स्कूल से वापस आ जाती है। मम्मा क्या हुआ, सब ठीक तो है? पापा आप ठीक तो है ना? आपके पापा को दिल में तकलीफ है और बुलबुल ने बताया है मुकम्मल इलाज करवाना होगा। तो बुलबुल डॉक्टर से दवा ले आती हूँ मैं पापा की। नहीं बेटी, वो आई थी और बता कर गई हैं कि आपके पापा का इलाज बहुत महंगा होगा और हमारे पास तो कुछ भी नहीं है।
गुड़िया बेटी, आप चिंता ना करें, मैं एक दो दिन में ठीक हो जाऊंगा।
रात हो जाती है, गुड़िया जाग रही थी। मैं कोई जॉब करूंगी, मैं इलाज करवाऊंगी अपने पापा का। अगर मेरा कोई भाई नहीं है तो मैं अपने पापा को बेटा बनकर दिखाऊंगी।
सुबह हो जाती है।
गुड़िया बेटी, आज स्कूल नहीं जाएंगी आप? नहीं मम्मा, मैं दूसरे जंगल नौकरी की तलाश में जाऊंगी और साथ ही साथ अपनी पढ़ाई भी कर लूंगी। नहीं बेटी, हमारे जंगल का रिवाज नहीं है कि बेटियां नौकरी करें, पहले ही सब बातें करते हैं। मैं जाती हूँ और अपने किसी दोस्त से कुछ पैसे उधार ले आती हूँ बेटी। मम्मा, ऐसी मुश्किल में कोई किसी का नहीं बनता। बेटी, मेरे पुराने दोस्त हैं इस जंगल में।
गुड़िया की मम्मा, आप कबूतर के पास जाएं, वो ज़रूर हमें कुछ पैसे उधार दे देगा।
फिर मम्मा चिड़िया अपने घर से निकलती है।
कबूतर भैया, गुड़िया के पापा को दिल की तकलीफ है, इलाज के लिए घर में कुछ भी नहीं है। अगर आप कुछ पैसे मुझे उधार दे दें तो मैं लौटा दूंगी आपको।
चिड़िया बहन, मैं करता, मैं ज़रूर करता, मगर तुम जानती हो कि अभी पिछले महीने ही मेरी शादी हुई है। जो पैसा था वो सब शादी में लग गया। निराश होकर चिड़िया आगे बढ़ती है। वो कौवों के पास जाती है। वाह रे चिड़िया, पैसे क्या पेड़ों पर लगे हैं जो तुम्हें दे दें हम?
जो पैसा अपनी बेटी की पढ़ाई पर लगाया, अगर तुम्हारे पति के पास होता तो आज अपना इलाज करवा सकता था।
उनका शौक था कि गुड़िया पढ़ लिख जाए।
अच्छा अच्छा, अब जाओ यहाँ से, हमारा समय जाया ना करो। शाम को रोती हुई चिड़िया घर वापस चली जाती है।
गुड़िया की मम्मा, क्या कहा कबूतर ने? क्या पैसे दे दिए उसने?
मगर गुड़िया की मम्मा खामोश थी।
बातें करने को सब होते हैं, मगर मुसीबत में कोई किसी की मदद नहीं करता। मम्मा, आप मेरी बात को समझें और अपनी बेटी पर विश्वास करें। मम्मा, मैं इलाज करवाऊंगी अपने पापा का, मैं कमाऊंगी। मगर बेटी सब बातें करेंगे।
गुड़िया की मम्मा, जो बातें करता है उसे करने दो। गुड़िया को आगे बढ़ने से मत रोकें। मैंने हमेशा अपनी बेटी को आगे बढ़ना सिखाया है।
फिर दूसरे दिन गुड़िया दूसरे जंगल चली जाती है। सब पक्षी इकट्ठे होकर कौवी, कौवा, कबूतर और मिट्ठू भी चिड़िया के घर आते हैं। जो इज्जत बची थी वो भी खाक में मिला दी तुम दोनों ने हमारे जंगल की।
चिड़िया, आज तक इस जंगल की बहू बेटी घर से बाहर नहीं गई और तुमने अपनी बेटी को दूसरे जंगल भेज दिया। ये बहुत शर्म की बात है हम सब के लिए।
मैंने मना किया था मगर
हाँ, मैंने भेजा है, मैं भेजूंगा। जहाँ मेरा दिल करेगा मैं भेजूंगा अपनी बेटी को। हमारा इस जंगल में कोई नहीं है। मैंने अपनी बेटी को पढ़ाया लिखाया, उसे शऊर दिया। अगर वो अपने घर परिवार के लिए कुछ करना चाहती है तो मैं क्यों रोकूं उसे?
तो फिर देखते हैं तुम्हारी बेटी कितनी कमाई खिलाती है तुम्हें। गुड़िया दूसरे जंगल में जाकर एक जूते बनाने वाली फैक्ट्री में क्वालिटी चेकर की जॉब स्टार्ट करती है। वो अपना काम बहुत अच्छे से करती। वो सुबह से शाम तक काम करती।
और फिर कुछ ही दिनों में फैक्ट्री का मालिक चाचा छमछम गुड़िया को बुलाता है।
जब से आप आई हो हमारी फैक्ट्री पहले से ज़्यादा अच्छी चलने लगी है। काम दुगना हो गया है हमारा। आज से आप मैनेजर हो इस फैक्ट्री की।
मैं हमेशा ऐसे ही मेहनत से काम करूंगी। ये फैक्ट्री आपकी नहीं बल्कि हमारी है। अगर हम सब मेहनत से काम करेंगे तो फिर ही हम कामयाब होंगे।
कुछ ही दिनों में गुड़िया अच्छे पैसे जमा कर लेती है और फिर एक दिन छुट्टी लेकर गुड़िया वापस अपने जंगल आती है।
अपनी बेटी को देखकर मम्मा और पापा बहुत खुश होते हैं।
मम्मा पापा, मैं आपको लेने आई हूँ। मैंने शहर वाले जंगल में नया घर भी खरीद लिया है और मैं शहर से ही अपने पापा का इलाज भी करवाऊंगी। जीती रहो मेरी बेटी, आज हमें मालूम हुआ कि बेटियां भी बेटों से कम नहीं।
रानो, मैं ना कहता था कि मेरी बेटी नहीं बेटा है ये।
फिर गुड़िया अपने मम्मा और पापा को गले लगा लेती है और उन्हें अपने साथ शहर वाले जंगल ले जाती है और वहाँ एक हॉस्पिटल में गुड़िया अपने पापा का इलाज करवाती है और वो सब एक खुशियों भरी जिंदगी गुजारते हैं। प्यारे दोस्तों, बेटियां और बेटे एक समान होते हैं, फ़र्क सिर्फ हमारी सोच का है। अगर हम अपनी बेटियों को भी बेटों की तरह ही तालीम दिलवाएं तो बेटियां भी बेटों से कम नहीं। आपका धन्यवाद।
दूर किसी जंगल में एक चिड़िया अपनी बेटी के साथ रहती थी। उसने अपने घर के पास ही अपने खेत में खरबूजों की बेलें लगाई हुई थीं। चिड़िया ने अपनी खरबूजों की बेलों की अच्छे से सेवा की थी। उसने अपनी बेलों को समय पर पानी दिया था और मेहनत की थी। उस कारण चिड़िया के खरबूजे बहुत मीठे थे। चिड़िया अपने खरबूजे तोड़कर बैलगाड़ी पर लादकर मंडी पहुंचती है और उसे अच्छा मुनाफा होता है। उसी जंगल में एक कालू कौवा भी रहता था। उसने भी खरबूजों की खेती की थी, मगर उसकी सारी बेलें सूखी हुई थीं, इसलिए उसके खरबूजे फीके और बेसवाद थे।
कालू, कितने का एक खरबूजा दे रहे हो? चाचा छमछम, पाँच रुपए, पाँच रुपए का है एक खरबूजा।
फिर चाचा छमछम कालू कौवे से एक खरबूजा खरीद लेता है और उसे वहीं खेत में ही खाने लगता है।
छी छी, ये खरबूजा तो बहुत फीका और बेस्वाद है। कौवे, मेरे पाँच रुपए भी जाया गए और मुंह का स्वाद भी खराब हुआ।
ये कहते हुए चाचा छमछम खरबूजा खाए बिना ही वहां से चला जाता है।
अगर ऐसे पक्षियों को मेरे खेत के खरबूजे पसंद ना आए तो कोई भी मुझसे खरबूजे नहीं खरीदेगा। मुझे कुछ करना होगा।
ये सोचकर कालू कौवा जल्दी से अपने घर जाता है और घर जाकर अपनी पत्नी को सारी बात बताता है।
चाचा छमछम तो बिना खरबूजा खाए ही वहां से चला गया।
कालू, चिड़िया तो अपने खरबूजे बेचकर लाखों मुनाफा कमा रही है, क्या अब हमारे खरबूजे कोई भी नहीं खाएगा?
मैं अभी अपने मामा जी के पास जाता हूँ और उनसे बात करता हूँ।
कालू उसी समय अपने मामा जी की तरफ उड़ता है।
मामा जी, कुछ ऐसा करें जो मेरे खरबूजे भी चिड़िया की तरह मीठे हो जाएं, वरना मेरे खरबूजे खेत में ही गल सड़ जाएंगे और कोई भी मेरे खरबूजे नहीं खाएगा। तुमने अपनी बेलों को पानी नहीं दिया, इसलिए तुम्हारे खेत के खरबूजे फीके हैं। मगर मेरे पास एक उपाय है, लो तुम ये केमिकल ले जाओ। केमिकल? मगर इससे क्या होगा मामा जी? <laughs> बताता हूँ बताता हूँ। तुम इस बोतल में से एक टीका भर के हर खरबूजे में लगा देना, इससे खरबूजे मीठे हो जाएंगे। वाह मामा जी वाह, मुझे पता था ऐसे मुश्किल समय में मेरे मामा जी ही कोई उपाय बता सकते हैं।
फिर कालू कौवा वो केमिकल वाली बोतल उठाकर वहां से चला जाता है। फिर रात को गोरी और कालू बड़े-बड़े खरबूजों में एक-एक टीका केमिकल वाली बोतल से भरकर लगा देते हैं। कुछ ही देर बाद सारे खरबूजे पके हुए लगने लगते हैं। कालू जी, अब तो हमारे खरबूजे भी बिकेंगे ना?
क्यों नहीं, हम चिड़िया से दो रुपए सस्ते जो देंगे खरबूजे।
फिर वो दोनों घर जाकर सो जाते हैं। दूसरे दिन कौवा और कौवी टीकों वाले खरबूजे तोड़कर बेचने लगते हैं। मीठे मीठे खरबूजे, चिड़िया से दो रुपए सस्ते खरबूजे लो। ये सुनकर कबूतर वहां आता है।
पहले मैं खाकर चेक करूंगा और फिर बाद में पूरे पाँच किलो लूंगा। लो लो खाओ चाचा कबूतर, जैसे चाहे तसल्ली करो।
फिर कबूतर कालू से एक खरबूजा लेकर खाता है जो बहुत मीठा था।
सच में कौवे और कौवी, ये खरबूजे तो बहुत मीठे हैं, बल्कि कुछ ज्यादा ही मीठे हैं। आप मुझे पाँच किलो खरबूजे दे दो।
फिर कबूतर कौवे को पैसे देता है और खरबूजे लेकर वहां से चला जाता है। कबूतर जैसे ही घर पहुंचता है उसके पेट में दर्द शुरू हो जाता है।
लूसी लूसी, मर गया मैं, मर गया। मेरे पेट में बहुत दर्द है, मुझे जल्दी से बुलबुल डॉक्टर के पास ले जाओ।
मिट्ठू तोता भी कौवे से खरबूजे लेकर खा लेता है।
कौवो, मैंने तो पहली बार इतना मीठा खरबूजा खाया है।
हमने बहुत मेहनत की है, एक एक खरबूजे को केमिकल वाला टीका लगाया है।
क्या कहा गौरी, मुझे सुना नहीं। क, क, कुछ नहीं, गौरी ने कहा है कि हमने एक एक बेल को मेहनत से पानी दिया है, इस कारण हमारे खरबूजे बहुत मीठे हैं।
फिर मिट्ठू वहाँ से चला जाता है। मिट्ठू अभी रास्ते में ही था कि उसके पेट में गुड़गुड़ शुरू हो जाती है और वो एक पेड़ पर बैठ जाता है।
मर गया, मैं मर गया, कोई मुझे बचाए।
मिट्ठू ऐसे मदद की गुहार लगाता है, मगर वहाँ कोई होता तो मिट्ठू की आवाज़ सुनता। शाम तक कौवा और कौवी केमिकल वाले सारे ही खरबूजे बेच लेते हैं। कालू जी, अगर ऐसे ही हमारे खरबूजे बिकते रहे तो हम दिनों में ही अमीर हो जाएंगे। शाम को जब रानो चिड़िया अपने खेत से घर वापस जा रही थी तो तोते को एक पेड़ पर गिरा हुआ देखकर वहां आती है।
मिट्ठू, मिट्ठू, क्या हुआ है? कुछ बोलो भी।
मैंने मैंने कालू से खरबूजा लेकर खाया था और मेरे पेट में दर्द शुरू हो गया है।
फिर चिड़िया जल्दी से मिट्ठू को उठाकर बुलबुल डॉक्टर के पास ले जाती है। वहाँ कबूतर और लूसी पहले से ही आए हुए थे। कबूतर के ड्रिप लगी हुई थी।
क्या मिट्ठू ने भी कौवे के खेत से खरबूजे खाए हैं? हाँ लूसी, बेचारा पेड़ पर गिरा हुआ था, मैं इसे उठाकर यहाँ ले आई।
मैं इसे दवा देती हूँ। पहले भी कई पक्षी पेट दर्द की दवा लेकर गए हैं। जिस जिसने भी कालू कौवे से खरबूजे लेकर खाए, सबके पेट में दर्द है।
इसका मतलब कालू और गोरी ने अपने खरबूजे को कोई केमिकल लगा रखा है। मैं आज ही उनका पीछा करती हूँ और सच सामने लाती हूँ।
फिर चिड़िया घर जाने की बजाय कौवों के खेत में एक पेड़ के पीछे छुपकर बैठ जाती है। आधी रात को कौवा और कौवी भी केमिकल वाली बोतल लेकर आ जाते हैं। कालू, आज केमिकल थोड़ा सा ज्यादा डालना ताकि खरबूजे कल से भी ज्यादा मीठे हो जाएं। चिड़िया पेड़ के पीछे से ये सब देख रही थी।
हम्म, तो ये बात है, ये दुष्ट कौवे खरबूजों को केमिकल वाले टीके लगा रहे हैं।
कालू कौवा भी केमिकल वाली बोतल से टीके भर भर के खरबूजों को लगाए जा रहा था।
सुबह हो जाती है। चिड़िया भी सब पक्षियों को लेकर कौवे और कौवी के खेत में आ जाती है।
हमें सब पता चल गया है दुष्ट कौवों कि तुम कैसे पक्षियों की जानों से खेल रहे हो।
कौवा और कौवी डर जाते हैं। अपने खरबूजों को केमिकल वाले टीके लगाते हो, मैं अभी पुलिस को बुलाता हूँ। क, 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 कैसे टीके? हमें तो कुछ पता नहीं है। फिर कबूतर पुलिस को बुला लेता है।
पक्षियों, मुझे माफ कर दो, मैं आपके पंजों को पंख लगाती हूँ, मुझे माफ कर दो।
गोरी ऐसे रोती रहती है, मगर पुलिस गोरी और कालू को पकड़ कर ले जाती है और उन्हें बुरे काम की सजा मिलती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि बुरे काम का अंत हमेशा बुरा होता है।